तो friends, आज हम discuss कर रहे हैं, physical education का sample paper, जो 21-22 के लिए important है, आपका 7 December को exam होना है, तो इस sample paper को जरूर आप देख कर जाएं, मैंने इसमें अच्छे से explain किया है, और सभी point को detail में cover किया है, तो इसे आप देख लेंगे, तो आपको ज़्यादा मदद मिले के, तो चलिए एक बर sample paper को समझ लेते हैं, आपके 3 section होंगे, पहले section में 24 question होंगे, जिसमें से आपको 20 attempt करना है, इसी तरह से दूसरा section भी होगा, और last, जो C section आपको 12 question होंगे, जिसमें से आपको 10 करना होगा, total आपको questions मिलेंगे 60 question paper में, लेकिन आपको कीवल 50 attempt करने होंगे, और एक question जो है आपका 0. 0.7 marks का है, यानि एक question आप attempt करते हैं, तो आपको 0.7 marks मिलेंगे, इस हिसाब से आपके total paper जो है, आपका 35 marks का होगा, चलिए अब एक करके questions को देख लेते हैं, पहला question है, what is other name of vitamin B2, यानि इसकी chemical name के बारे में पूछ रहा है, तो देखते हैं, एक करके, vitamin B3 जो होता है आपका इसे niacin बोलते हैं, इसकी कमी से white hair हो जाते हैं, थाइमीन को देख लेते हैं, थाइमीन, vitamin B1 का chemical नाम होता है, इसकी कमी से बेरी-बेरी रोग होता है, folic acid आपको पता होगा, vitamin B9 का chemical नाम है, और ये दिया जाता है, pregnant woman को, जिससे की unborn baby जो होता है, उसका brain और spinal cord अच्छे से develop हो जाए, और कि anemia जो disease होती है, women's को generally, वो होने से भी ये बचाता है, और last option है, riboflobin, ये होता है, vitamin B2, तो हमारा right answer हो जाएगा D, next question देखते हैं, what is the formula to divide an odd number of team in upper half, upper half में आपको divide करने के लिए team को, दो equal parts में divide करने के लिए formula पूछा गया है, knockout में, तो माल लिजए odd लिखा है, यहाँ पर, तो odd एक team ले लिजए 9 है, तो किस तरह से divide करते हैं, इसका formula होता है, n plus 1 by 2, equal आपको दो parts में divide करना होता है team को, तो ये इसका formula हो जाता है, equal 9 को half हो जाएगा 4.5, ये possible नहीं है, कि 2 team को half में divide करें, इसलिए formula दिया गया है, n plus 1 by 2, यानि उपर 5 हो जाएगा, और नीचे 14 होगी, तो यहाँ पर देख लेते हैं, n plus 1 by 2, ये इसका right answer हो जाएगा, अच्छा, साथ में देख लिजए, ये upper half का हो गया, अगर कभी lower half का पूच ले, तो n minus 1 by 2 होता है, ये मैं लिग लिता हूँ, lh, ये केशिद का है, next देखे, c में option दिया, n minus 1 by 2, ये है number of matches निकालने का lead tournament, TCHES, matches निकालेंगे, लेकिन किसमे league tournament है, league tournament के को, अगर कभी पूचे, जो है, burger type tournament, तो league का ही दूसरा नाम होता है, burger type tournament, और यहाँ पर जो है, n plus, ये इसकी ज़रूरत नहीं है, कहीं पर, तो इससे आपके तीन question तयार हो गए हैं, अगर यही चीज, number of matches, अगर आपको कभी पूचे, कि knockout tournament में, तो उसका formula होता है, n minus 1, यानि जितनी भी team है, पस एक match कम होता है, जैसे कि यहाँ पर मैंने 9 team लिया था, तो 9 minus 1 हो जाएगा, is equal to आपकी 8 matches हो जाएगे, तो इस तरह का कुछ भी question बने, knockout tournament या league tournament से, तो आपक यू है, formula है, number of matches निकालने का league tournament में, confused नहीं होना है, league tournament है, यह, league को हम burger type या round robin type tournament भी बोलते हैं, चलिए आप अगला question देखते हैं, which test developed to test the fitness of senior citizen test, senior citizen test कहाँ पर है, आपका test and measurement chapter में दिया है, एक Rickley and John senior citizen test, यह उसी test के बारे में है, यह test केवल 60 plus, यानि जो दादा जी, दादी जी हैं, उन्हीं के लिए करा सकते हैं, और किसी को यह test नहीं करा सकते हैं, कभी पूछ ले कि कौन सा test है केवल senior citizen के लिए, या फिर कभी यह पूछ ले कि flirt and functional fitness test, यह इसी Rickley and John senior citizen test का दूसरा नाम है, flirt and functional fitness test, तो इस तरह का कुछ भी option आये, आपको सही करना है, देखे, यहाँ पर Rickley and John senior citizen test, इसी का नाम है, flirt and functional fitness test, क्योंकि यह test के लिए, functional fitness को देखता है, कि दादा दादी जी जो है, अपने रोज मर्रा के काम, daily routine के काम कर पाते हैं, कि नहीं कर पाते हैं, अगला question देखते हैं, question number 4 है, आपका, यह pictures आप extension, दो movement होते हैं, तो flexion में क्या होता है, कि दो joints के बीच का angle decrease होता है, जैसे कोई bicep curl कर रहा है, या अगर leg में माने, तो आपका यह leg है, यह नहीं है, अगर आप sitting कर रहा है, half squat कर रहा है, तो दो joints के बीच का angle close हो रहा है, मतलब decrease हो रहा है, decrease हो रहा है, तो उसे हम बोलेंगे, flexion, और अगर इसी का opposite होता है, अगर यह increase हो जाए angle, increase हो जाए angle, तो क्या बोलेंगे, extension बोलेंगे, increase को बोलते हैं, extension, extension, और decrease को बोलते हैं, flexion, तो अभी आप picture में देखके बताईए कि, angle यहाँ पर जो है, neck और shoulder, या फिर आप यहाँ माल लीजे, तो यहाँ अगर joint है, आपका hit joint या neck को माल लीजे, तो यहाँ पर अगर कोई अपनी body को crouch करता है, जैसे कि front roll में करते हैं, तो क्या होगा है, angle increase होगा कि decrease होगा, no doubt, वो अपने दो joints के बीच में angle को decrease कर रहा है, जैसे कि biceps curl करते हैं, यह वाला मैंने option बताया, biceps को मोड के अपने pass लेके आते हैं, तो वहाँ पर angle दोनो joints के हाथ के बीच में कम होता है, decrease होता है, तो उसी को बोलते हैं flexion, तो यहाँ पर देखिया answer क्या है, flexion दिया हुआ है, flexion इसका right answer हो जाएगा, next question देखते हैं, gliding moment occur with joints, joints में अलग-अलग तरह के moments होते हैं, तो देख लेते हैं कौन-कौन से moment किस-किस joints में होते हैं, तो नी आपका, नी और elbow दोनों में same moments होते हैं, किस तरह का moment होता है, क्योंकि रेके एक ही तरफ moment possible है, कौन सा moment, flexion और extension moment ही possible है इसके अंदर, नी और hip में, नी और elbow में, और hip की बात करें, तो इसमें जो होता है, ball and socket joint होता है, और shoulder में भी हमारे ball and socket joint होता है, तो इसमें केवल आपका, जो है, rotation है, circumtaction है, ये moment possible है, लेकिन आपका wrist joint जो होता है, क्योंकि इसमें कोई इस तरह का joint नहीं होता है, तो यहाँ जो wrist की bones रहती है, वो एक दूसरे पर glide करती है, बतला फिसलती है, तो यहाँ answer हो जाएगा, gliding joint, इसका right answer हो जाएगा, चलिए, अगला question देख लेते हैं, अगला question है, consolation type tournament, consolation type tournament जो होता है, knockout tournament में अगर कोई जो हार जाते हैं, तो वो हारे लोगों का बीच में match कराए जाता है, उसे बोलते हैं, consolation type tournament, तो यहाँ option देख लेते हैं, देखिए, knockout है, knockout का ही एक part होता है, तो यहाँ पर knockout tournament, right answer हो जाएगा, अच्छा, इनका दूसरा नाम भी देख लीजिए, अगर कभी ऐसी question पूछ ले, knockout का दूसरा नाम होता है, elimination type tournament, elimination, और league का होता है, आपको बताया, मैंने बर्जर, या फिर जो है, round robin, दोनों इसके नाम है, round robin, तो बुक से आप देख लेंगे, क्योंकि अगर मैं ज्याद लिख होंगा, तो time लग जाएगा, मुझे, combination जो होता है, knockout और league को मिला के जो बनाया जाता है, उसे combination type tournament बोलते है, अगला question देख लेते हैं, लेखे, which among guests, these are not macro minerals, macro मतलब, लेखे, macro मतलब large quantity में, जिस mineral के हमें जरूरत नहीं होती है, उसे macro mineral बूला जाता है, macro का मतलब large quantity, य इसमें से देख लीजे, क्या है, calcium हमें चाहिए, क्योंकि bone और teeth के लिए हमें चाहिए होता है, है न, और potassium भी हमें चाहिए होता है, phosphorus भी चाहिए होता है, bone और teeth के लिए तो यह ज़्यादा चाहिए, लेकिन iodine, आप जो नमक खाते हैं, iodine की कमी से goiter हो जाता है, यह आपको पता होगा, तो यह हमें बहुत ज़्यादा मातरा में नहीं चाहिए, फड़ा बहुत मिलेगा, तो हम जो है, काम हमारा चलेगा, तो यहां देखे, macro mineral लिखा है, not, यहां not की वज़े से question बदल गया, यानि not मतलब ज़्यादा मातरा में जो नहीं चाहिए, यानि हमें macro की चलिए, question number 8 देखते हैं, who discovered vitamin A, vitamin A का chemical name retinol होता है, और retinol की कमी से, यानि vitamin A की कमी से आपको night blindness और blind spot हो सकता है, और जो chief source होता है, carrot होता है, पालत होता है, यह सारी चीजे में आसानी से मिलता है, और इसको discovered करने वाले थे option A, doctor MC, और नीचे वाले option को भी देख लेते हैं, तो यह नाम तो दिया, डॉक्टर कुबर्टीन, तो पीरेडी कुबर्टीन इन्होंने ओलंपिक गेम स्टार्ट किये थे, तो यह तो बिल्कुल relevant नहीं है, जेवी नैश साइकॉलजिस्ट पे यह भी नहीं है, डॉक्टर हावर्ड यह तो नाम ही गलत है, क्योंकि डॉक्ट दिखे द्टीन स्टीनिश्टे में जो है, डूहा लूसे यां बूहा थे, लूसे नेश्टे में अगलत है चाहवर्ड इस तर आपप टेस्ट को डबल अप किया था, और यह याद रखिएगा, हावर्ड इससे अपप टेस्ट को कभी हावर्ड नहीं रिखेगा, क्योंकि थ दबलब किया था यह कई बार बच्चे गलत कर देते हैं चलिए नेक्ष्ट कुश्य है हमेशा काई वाला हिस्ट टीकर में हमेशा है काई फोसिस होता है ठीक है सबसे में थारा रीजन फिर बार दो सक्रिद्स करदों इसके बाद नंबर रीजन अपका पेट वाला हिस्ण निकल जाए जैसे मोटे लोग होते हैं या प्रेगनेंट बूमेन होती हैं तो फुड़ा सा पेट आगे की ओर निकल जाता है और इस समय जो है जो स्पाइन होती है वो आगे की ओर ठोड़ी बढ़ जाती इसकी वज़े से उनकी हाइड कम दिखाई देने लगती है तो लंबर रीजन में क्या होता है हमेशा क्योंकि यह इनवर्ड कर और ज्यादा ही इनवर्ड हो जाता है और नॉर्मल से जाता बढ़ जाता है तो इस जगह पर होता है लॉडो सिस इसको इस तरह से भी पूछ सकता है कि कभी पूछ ले कि पूछ ले कि इपना और पोश्टल डिफार्मेटी एड़ बैक तो एड़ बैक जब वे पूछे तो हमीशा पीछे की जो कूबड निकलता है यह होता है जो आपका kyphosis है तो अगर पूछे पीछे का kubr क्या है तो पीछे जो आपके कंधे पर या पर बैक पर जो निकलता है उसे kyphosis बुलते हैं और जो आखी की और kubr निकलता है यानी पेट आगे की और निकल जाए तो उसको kubr मान लिजिया जब पूछे कि postural deformity at front तो आपको lord लोडो सिस आंसर करना है अभी तो यह सिंपल से पूछा है एकदम आ रहा है कि कर्व एड़ लंबर रिजिद तो सीधा पता चल रहा है लोडो सिस्कोदी की आंसर कहा है आंसर डी इसका राइट अंसर हो जाएगा इसके बारे में भी सुन लीजिए नौक नी इसको जो साइंट हो जाते हैं दोनों पैरों के बीच मैं काफी गयाप वाईड उसे बोल लेकर बोलते हैं और इसका जो दूसरा नाम होता है जेनु वारम और काइफोसिस मैंने आपको बताया कि कूबर निकल जाता है तो उसी को बोलते हैं हम बैग हंच बैग दूसरा नाम जो है इसका हम बैग तो यह सब आप देख लीजेगा एक बार हम बैग वीडियो लेसन में और लॉडोसिस का दूसरा नाम क्या होता है हॉलो हो जाता है और वह पेट के साइड आ जाता है तो इसलिए अगला कोशन देखते हैं कोशन नमबर 11 विश टेस्ट इज यूज तो टेस्ट अफंक्शनल एबिलिटी अमंग्स दस सीनियर सेटीजन तो यह मैंने बताया था आपको इस सीनियर सेटीजन टेस्ट को जो है हम रिक वो के लिए नहीं है क्योंकि इसमें हम बहुत ज़्यादा उनसे स्ट्रेंथ, स्पीड, एंडॉरेंस नहीं देखते हैं हम जनरल फंक्शनल एबिलिटी देखते हैं यानि वो डेली रूटीन के काम कर पा रहे हैं कि नहीं उनके हिसाब से जब किसी वेक्ती की 60 की एज हो जा अपना शूज वगरा पहन पा रहे हैं कि नहीं पा रहे हैं कुछ अगर उनको मार्केट से सबजी लेके आनी है तो वो लेके आ पा रहे हैं कि नहीं तो इसका टेस्ट नहीं है लेकिन यही सब चीजे वो जो है फंक्शनल फिटनेस होती है जो डेली रूटीन के काम होते हैं उनका body function कर रही है कि नहीं, यह test होता है, तो एक बार देख लिए हम, देखे यहाँ पर रॉपोर्ट है, यह अभी आप इसलिए बस में नहीं है, Harvard test है, आपका cardiovascular fitness test करने के लिए Rickley and Jones, जो है, यही टेस्ट है, आपका senior citizen का, और fitness index score यह एक अलग चीज़ है, यह इससे relevant नहीं है तो आपका सही answer क्या हो जाएगा, आपका रिकली and Jones, यहाँ पर यह मिटा देता हूँ, Harvard के सामने, यह तो लोग confused हो जाएगे, चलिए, अब अगला question देखते हैं, the test duration और arm girl, arm girl के लिए test duration क्या है, तो इसका सही answer है, 30 second, यह कौन से chapter से है, जो test and measurement में, इसी का, इसमें total 6 test होत होते हैं, उनमें से एक test है, arm girl test, और उसका duration होता है, 30 second, इसमें एक dumbbell लिए रहते हैं, दादा जी, और उनको 30 second तक, उस dumbbells को arm girl करता हुए, दिखाना है, अगला question देख लेते हैं, which postural deformity has convexity right or left, मतलब, यह partial deformity है, जिसमें convexity हो जाए, right और left, तो देखें, आपने देखा हुए, जैसे आपकी spine एकदम सीधी तो होती नहीं है, लेकिन, उसमें जो है, कभी आपने सुना, यह इस तरह नहीं रहती है, तो यही convexity अगर बढ़ जाए, किसी एक side में, right यह left में बढ़ जाए, तो उसे बोलते हैं, scolosis, अब scolosis भी दो तरीके का होता है, माल लिजे, इस तरह से कुछ है, तो अगर कोई convexity बढ़ जाए, एक side में, किसी भी side में, माल लिजे, इधर थोड़ी सी spine हो जाए, अगर एक side में है, तो उसे बोलेंगे single scolosis, अगर एक side इधर हो गया, और दूस इधर हो गया, दूसरे side हो गया, इधर side हो गया, तो दो side scolosis हो गया, तो उसे बोलेंगे double scolosis, यानि दो scolosis है, तो यहां पर पहले हम इस question के according देख लेते हैं, scolosis यहां right answer हो जाएगा, flat foot क्या होता है, जब हमारे foot के major होता है, हमारा soul of the foot होता है, उसमें एक arch होता है, यह arch disappear हो जाए, और हमारा पूरा foot ground के contact में आ जाए, उसे flat foot बोलते हैं, knock नी उपर बता चुका हूँ, kyphosis भी उपर बता चुका हूँ, बस flat foot का दूसरा नाम जान लीजिए, pest planus, या फिर fallen arch, इसका दूसरा नाम होता है, अगला question देख लेते हैं, which motor skill is involved in smashing the ball? किसी ball को smash करने के लिए, तो कौन सी skill involved होती है, तो आपने children in sports में पढ़ा होगा, gross motor development और fine motor development, तो उसमें किस चीच का, जो है, इसमें से आपको पहचानना है, देखिए, यहाँ पर दिया हुआ है, gross motor development होता है, large muscle का development होता है, जैसे कि jumping, throwing, catching, इन सब चीचों में, large muscle activity involved होती है, fine motor क्या होता है, जैसे आपने कोई skills सीख ली है, और उसमें fine activity करने हैं, बिल्कुल आपको जैसे कि discuss आप देख रहे हैं, तो उसमें जो motor skills, यानि जो जिन activity को करने में fine muscle इस्तिमाल लगती हैं, जैसे कि art बनाने में, painting बनाने में, या कोई ऐसी sports skill जो आपको, जैसे कि यह उपर लिखा हुए smashing और volleyball, आपको volleyball खिलने आ सकता है, लेकिन smash करने का तरीका आप हो सकता है, लेट में आए, उसमें fine muscles आपकी involved हो, और उन है न, तो उसे बोलते हैं fine motor skills, तो यहां right answer हो जाएगा, fine motor skills, question number 15 देखते हैं, who gave a law of motion, law of motion किसने दिया था, newton के द्वारा दिया हुआ था, यह newton answer यहां पर हो जाएगा, लेकिन एक बार समझ लेते हैं, newton ने कौन से law दिया थे, तीन laws दिये थे, यह बहुत important है, तो एक ब बतलब जो भी चीज कोई अपनी position में है, वो उसी position में हमेशा रहेगी, जब तक कि उस पर कोई external force ना लगाया जाए, जैसे कि कोई football है, penalty spot पे रखी हुई है, तब तक यह penalty spot पे रखी रहेगी, जब तक उस पर कोई force ना लगाया जाए, जैसे कि referee ने signal दिया कि ओके, आप ज सकते हैं, मतलब आप football को kick कर सकते हैं, तो जैसे ही football पे kick होगा, और वो moment करना शुरू कर देगी, तो इस तरह से भी question पूछा जा सकता है, कि penalty spot पे football रखा हुआ है, अभी ये कौन सा Newton के law को follow कर रही है, तो law of inertia, दूसरा law देखिए, दूसरा law को बोलते है law of acceleration, और इसी acceleration को ही law of momentum भी भोला जाता है, तो दोनों में से कोई भी नाम अगर आता है, तो उसे आपको law of Newton का second law ही मानना है, ठीक है, law of acceleration, acceleration और momentum, momentum, ये दोनों एक ही नाम है, इसका एक formula बहुत important है, इसको मैं आगे उपर लिख देता हूँ, f is equal to ma, यहाँ f होता है force, और m जो है mass को बताता है, और a for acceleration, अगर हम a को इधर ले आएं, तो हो जाएगा हमारा f upon m, इसका मतलब एक बार समझ लिए, acceleration का मतलब आप एक बार समझे कोई वेक्ती है, definition एक बार देख लेजिए, rate of change of motion, यानि किस rate से किसी चीज का motion change हो रहा है, momentum change हो रहा है, कैसे, जैसे कोई वेक्ती है, walking कर रहा है, फिर उसने jogging करना शुरू किया, फिर उसने running करना शुरू कर दिया, और full speed में उसने sprint करना शुरू कर दिया, तो इसी को बोलते हैं acceleration कर लो, यानि उसके speed में जो changing आ रहा है, initially जब वो walking कर रहा था और sprinting, highest speed, उनमें जो changes आ रहा है, यही acceleration law define करता है, तो यह इसी को हम बोलते हैं, law of acceleration, इसको एक बार देख लेते हैं, इसको आप definition अगर बनाना हो, तो इसको इस तरह से बोल सकते हैं, law of acceleration को, acceleration is experienced by the body, is directly proportional to its force, and inversely proportional to its mass, इसका मतलब क्या होता है, इस definition का, देखिए, अगर कोई चीज कितनी accelerate करेगी, फोर्स लगाने पर, और उसके mass पे डिपेंड होता है, और force पे डिपेंड होता है, example से समझ लीजिए, अगर आपको एक short put दिया गया, तो आपने उस पर force लगाया, तो जितना distance वो cover करेगी, होगा वही आप, जितना भी आप force लगाएंगी, उतना distance वो cover करेगी, लेकिन सेम force के साथ, अगर force को constant कर दिया जाए, अब उतना ही force short put के साथ, अब आपको किसी चीज़ का mass बदल दिया जाए, यानि अब आपको hulky ball दे दी गए, tennis ball दे दी गए, तो tennis ball दिया, तो ये ball hulky हो गई, इस वज़े से अब आप जितना भी force लगा रहते पहले, उतने ही force में, वो distance ज़्यादा cover करेगी, उसका acceleration ज़्यादा होगा, यानि force जितना ज़्यादा लगाएंगे, उतनी दूर जाएगी, कोई वस्तु, लेकिन अगर उसका mass कम है, तो वो ज़्यादा distance cover करेगी, अगर इसी का mass बढ़ा दिया जाए, action reaction, यह बड़ा common है, है न, तो इसके बारे में सब लोग जानते है, action reaction में क्या होता है, कि जितना आप force लगाएंगे, उतना ही reaction आपको वापस मिलेगा, example के लिए समझ लीजिए, कि कोई cricketer है, वो उसको, उसने अपने bat को swing किया और force लगाया, और impact होने के बाद, वो ball 4 या 6 हुआ, boundary learn को cross कर जाती है, तो यहां पर कौन सा law लगेगा, action reaction, कि जितना action किया उसने, जितनी टाकट लगाए, उतनी dude ball गई, 4 गई या फिर 6 गई, इस तरह से भी question, case base में पूछा जा सकता है, आपसे, है न, तो एक पहला question मैंने बताया, football penalty spot पर रखी है, तो यह case base हो सकता है, कि कौन सा law है, दूसरा acceleration में बताया कि, जो अपने momentum को change कर रहा है, momentum को, तो question कैसे पूछेगा, कोई अगर running कर रहा है, jogging कर रहा है, तो उसमें कौन सा लग रहा है, कौन सा neutral law लग रहा है, तो जब continuous moment हो रहा है, जैसे कि momentum में आ रहा है, running हो रही है, तो speed देरे-देरे change हो रही है, तो वहाँ पर law of acceleration acceleration लग जाएगा, और action reaction क्या होगा, जैसे high jump, long jump, एक बार जितना आपने force जमीन में लगाया, और power generate की, उतना ही आप higher jump कर पाएँगे, या long jump कर पाएँगे, जैसे कि आपने कोई जो है, बंदूख से गोली fire किया, तो आपको पीछे जो है, जटका लगता है, वो भी action reaction की वज़े से ही लगता है, next question देखते है, Harvard step test perform to check which kind of fitness, Harvard test आपको बताया था, मैंने, किस ने develop किया था, लूसियन ब्रोहा ने 1943 में इस test को डबलब किया था, किस लिए cardiovascular या फिर cardio respiratory, दो option में से कुछ भी हो, वो सही है, मतलब यहाँ पर लिखे, cardiovascular लिखा है, और cardio respiratory भी कही बर लिखता है, तो option सही है, explosive muscular reaction ability इसके लिए नहीं है, next question देखते हैं, which picture is also known as berger system, देखिए यहाँ पर फिर वही जो मैंने पीछे explanation किया था, berger system, या फिर round robin भी कभी पूछे, तो दोनों सेम है, round robin मने बताया ही था, और berger भी बता दिया था, कि league tournament का ही type होता है, अच्छा, यहाँ पर option ही round robin दे दिया है, तो round robin सही हो गया, यानि या league tournament देता है, तब भी सही था, ठीक है, combination जो होता है, आपका league और knockout का combine होता है, challenge type tournament जो होते हैं, आपके, जैसे tennis होता है, badminton होता है, इन सब games में होते हैं, ठीक है, तो यहाँ answer B सही है, अगला question देखते हैं, which of the following is not spinal curvature deformity, जो spine से related deformity नहीं है, तो spine में तीन deformity हैं, आपके, syllabus में kyphosis, lodosis और scoliosis, और यहाँ पर option D दिया हुआ flat foot, क्योंकि यह foot की deformity, यह तीनो spine की deformity है, अगला question देखते हैं, what according to you, the main cause of night blindness, अभी उपर देखिए, जो questions मैंने option discuss किये थे, उसी से questions भी आ रहे हैं, night blindness बताया था आपको vitamin A की कमी से होता है, जिसका chemical name retinol होता है, और A कहां मिलता है, आपके carrot में मिलता है, और जो आपकी पालक होती है, spinach होती है, उसमें भी मिलता है, तो देखिए, इससे option discuss करने से आपके कुछ question और तैयार होना है, चलिए एक और कुछ, इनके भी option देख लेते हैं, vitamin E, जो vitamin E का जो chemical name होता है, tocopherol होता है, और इसकी कमी से infertility या फिर impotency की शिकायत होती है, vitamin C, ये water-soluble vitamin होता है, और vitamin C की जो है, इसका ascorbic acid, इसका scientific name होता है, और इसकी कमी से scurvy deficiency होती है, तो इसको भी याद करनें, और जो कहां पर मिलता है, जितनी भी खटी चीज़ें हैं, जैसे आवला है, नीबू है, इन सभी में vitamin C मिलता है, vitamin D, इसको sunshine vitamin बोलते हैं, और ये हमें सूरी की रोशनी से मिल जाता है, और हमारी body खुद से बना लेती है, तो vitamin D, और इसकी कमी से क्या होता है, या तो osteoporosis, या फिर osteomalacia, या फिर जो है, इस तरह की बिमारी हो जाती है, कई बार जो है, रिकेट्स करके लिए आता है, आप्शन में, तो रिकेट्स में vitamin D की कमी से ही होता है, लेकिन इस question के लिए, अभी vitamin C, sorry, option C सही answer होगा, यानि vitamin A, next question देखते हैं, which law among us are given a one, once known as a first law, देखिए, उपर हमने discuss किया था, तीनों laws को, first law को बताया था, law of inertia, ये होगा आपका first law, इनको भी discuss कर लेते हैं, law of reaction क्या है, third law है, law of momentum और acceleration, ये दोनों same है, second law, है न, तो इस तरह से आपके और ही questions तयार होगे, उपर का discussion करने की बज़े से, चलिए, अगला question, what is the ratio of carbon, hydrogen, or oxygen in carbohydrate, जो है, हमारी body में सबसे ज़्यादा consume होता है, तो यहाँ पूछा है, carbon, hydrogen, और oxygen का ratio क्या रहता है, इस में, तो कितना होता है, carbon होता है, hydrogen जादा होता है, और फिर आपका oxygen 1 होता है, तो यह इसका ratio, option देख लिजी कहाँ पर, 1 to 1, देखिए, एक question कई बार ऐसे आता है, कि balance diet, जो है, जिसमें carbohydrate, fat, और protein का ratio बताईए, तो यह देखिए, दोनों question अलग है, इसमें carbohydrate में carbon, hydrogen और oxygen पूछा ह है, और मैं balance diet में बता रहा हूँ, carbon, carbohydrate, fat और protein का ratio, तो यह ratio होता है, 4, 1, 1, यह balance diet का ratio है, तो इस तरह से भी question पूछा जा सकता है, 22 question देखते है, formula for determining the number of rounds in a single league picture, when the team is even, अगर even है, तो number of round कैसे निकालेंगे, किसमें, single league में, तो यहां important है, यह देखना कि single league के बारे में पूछा लिया है, तो league में जो है, formula अलग हो जाता है, knockout formula अलग है, इस बात से confuse नहीं होना है, तो देखे, even में क्या होता है, आपका, जब even team होती है, माल लिजे, आपकी six team है, और एक seven का example ले ले लेते है, even और odd का, जब six team है, even team है, और single league में आपको round निकलना कितने number of round होंगे, तो even में n-1, जितनी भी team है, उसमें से एक round कम होता है, यानि यहां six है, तो six minus one हो जाएगा, यानि five rounds होंगे, और यहां माल लिजे odd है, तो इसमें क्या formula होता है, n, यानि जितनी team है, उतने ही number of rounds हो जाएगे, है न तो odd हो गया, तो n ही उसका formula होगा, और even है अगर, even है तो यहां देख लिजी, even है ही, six तो even है न, even है तो n-1 हो जाएगा, तो यहां formula देख लिजी कहां है, n-1, यह सही answer हो जाएगा, अगला question देख लेते हैं, which postural deformity is related to the posterior curve of spine, देखे, posterior मतलब होता है पीछे, पीछे का curve ज जो thoracic region होता है, यानि upper back का हिस्सा होता है, वहां पर होता है, posterior का मतलब, पीछे का curve आपका, kyphosis हो गया, अगर कभी पूछे anterior, anterior मतलब होता है, सामने, तो सामने का कौन सा होता है, logosis, और scoliosis जो है, आपका side का postural deformity है, यानि आपकी spine sideward, चाहे left side या right side, जुग जाएगे, नौक नी तो बताई दिया, मैंने आपको इस तरह से भी आपस में touch हो जाती है, चलते हो, okay, question number 24 देखते है, which movement is caused by moving body part, moving body part away from the midline, midline से कोई body parts अवे जा रहा है, यानि दूर जा रहा है, तो एक बार इसको भी देख लिजिए, बायो माकेडिक्स का ये fundamental movement से related chapter है, ये कोई वेक्ती है, और midline किसे बोलते है, जो आपकी spine है, जो आपकी vertebra columns है, उनको माल लीजिए, वही आपकी midline है, body की, तो अगर पूछ रहा है कि body parts अवे जा रहा है, दूर जा रहा है, जैसे आपने हाथ जो है, अपने attention position में रखे है अब उसको आप T position मिला रहे हैं, दूर ले जा रहे हैं, midline से, यानि इस तरह से आप हाथ को दूर ले जा रहे हैं, इस तरह से कई वर picture भी दिया रहता है, तो आपको fundamental movement को पैचानना होता है, तो दूर जा रहे हैं, अवे जा रहे हैं, तो हमेशा याद रखिएगा, आपका होगा, abduction, यह वाला answer, और abduction का ही उल्टा होता है, adduction, यहाँ पर a double d जो लिखा हुआ है, a double d आपका key point हो जाएगा, यानि अगर वापस से midline की तरफ अगर body parts आए, जो भी हाथ आप ले कर गये थे, इस हाथ को मन लिजे, आप वापस से attention position में ले के आते हैं, तो उसे बोल होते हैं, adduction, adduction का मतलब हो गया, key point आप एक लिख लिजे, towards, जब पूछे towards, यानि towards midline आ रहा है, तो वहाँ पर होगा adduction, यह इसका key point है, flexion और extension को भी एक बार आप समझ लिजे, flexion मतलब क्या होता है, कोई दो joints है, माल लिजे, आप knee का या elbow का माल लिजे, elbow का joint माल लिया म तो यह angle अगर decrease हो, दो joints के बीच में angle decrease हो, तो उसे बोलेंगे आप flexion, वो होगा flexion, और flexion का उल्टा होता है extension, यानि angle के बढ़ जाए, दो joints के बीच के angle बढ़ जाए, यानि आप biceps करने के बाद, वापस से relax कर रहे हैं अपने हाथ को, तो उसे बोलेंगे extension, extension, तो आगे कभी question इस तरह से भी आए, तो आपका ये भी question तयार हो गया, ठीक है, लेकिन यहां पर right answer D होगा, next question देखते हैं, देखिए, यहां पर जो है, section B है आपका, section B में दिया है, picture दिया हुआ है, इसे आपको पहचाना है, यह आप देखते है, motor fitness test में कराए जाता है, seat and reach box होता है, जिसमें आप अपनी flexibility को नापते हैं, तो यहां पर क्या है, test आपका, यहां हो जाएगा, flexibility का test है, यह मैंने आपको video lesson में बताया था, कि किस तरह से foot का पूरा impression होकर आ जाए, किसी में, तो उसे flat foot बोलता है, जैसे यह पहला flat foot है, और यह normal foot है, तो question क्या walking करा सकते हैं, walking on hill करा सकते हैं, बिल्कुल दोनों बाते सही हैं, और hanging यह इस से मतलब नहीं है, यह बोथ A and B correct है, क्योंकि अगर आप horizontal bar पर लटक रहे हैं, जैसे आप chin up करते हैं, तो उसे पैरों के तो कोई effect नहीं पढ़ रहा है, लेकिन यह दोनों चीजे पैरों के लिए हैं, तो यह सही answer हो जाएगा, next question देखते है, identify the component of fitness, यह motor fitness test का question है, test through this exercise, यानि देखिए यहां से जो आपका standing broad jump करते हैं, वो किसलिए करते हैं, explosive leg strength, जो आपकी power जो होती है, लेक की explosive power होती है, उसे चेक करने के लिए किया जाता है, तो explosive leg strength, इसका answer हो जाएगा, अगला question देखते है, how many matches will be played, when played, if there is a 22 team in knockout, तो कितने match के लिए जाएंगे, पहला वाला था, league का पूछा गया था, अब यहां पूछा गया है, knockout में, कितने matches के लिए जाएंगे, n-1 इसका formula है, जितनी पी team आई होंगी, उससे एक match कम होगा, यानि हाँपर 21 answer हो जाएगा, देख लेते हैं, 21 answer हो गया, अगला question देख लेते हैं, how many buy will be given, if there is a 8 team in league tournament, कितनी buy दी जाएंगी, league tournament में अगर 8 teams खेल रही हैं, तो आपको पता होगा, league tournament में कोई buy नहीं दी जाती है, क्योंकि league tournament में सभी के साथ match खेलना होता है, और तो इसलिए buy तो होती ही नहीं, buy का concept league tournament में नहीं होता है, तो 0 buy हो जाएगा, अगला question देखते हैं, हलासना is used to curing the deformity, पहले देख लिजिए हलासना कैसे होता है, जैसे ये किसी वेक्ति का head है, उसने अपने पैरों को मोड के, यहां पीछे ऐसे लगा दिया, इस तरह से हलासना होता है, तो इससे क्या deformity ठीक होती है, तो एक बार ध्यान दीजिए, क्याइफोसिस नहीं होता, क्योंकि पीछे, जो है, पीछे के deformity कोई फर्क नहीं पढ़ रहा है, स्कॉलेसिस साइड वर्ड उसे भी कोई फर्क नहीं पढ़ अच्छा, ये देखिए, अगर किसी का पेट आगे की ओर आया है, अगर उसे हलासन करने के लिए कहा जाएगा, तो धीरे-धीरे वो reduce होना श ही हो जाएगा, चली question number 31 देखते हैं, match the following है, तो यहाँ match the following में vitamins के जो उनकी chemical name से उन से आपको मिलाना है, तो आपको पहले देखे क्या-क्या पता है, मैंने B3 के बारे में बताया आपको niacin, जिसकी वज़ए से white hair हो जाते हैं, ये आपको बता दिया मैंने, white hair, और दूसर आपको क्या पता है, अच्छा आपने सुना होगा, biotin shampoo, बहुत बारे में बार सुना होगा, जो hair fall रोकने के काम आता है, यानि अगर biotin की कमी हो, vitamin B7 की कमी हो, तो क्या होता है, hair fall होते हैं, ये use किया जाता है, उन shampoo में, अब D1 आपको पहले बताया था, thiamine, vitamin D1 का ही दू लास्ट आपको पता ही चल गया कि क्या है, जब ये सारी चीजे पता चल गई, तो आपको पता चल गया, B12 जो है, kobalamin, यहाल जो लिखा हुआ है, यहीं B12 का नाम है, ठीक है, तो ये आपका answer हो जाएगा, अब इसको हम मिला के check कर लेते हैं, देखें, यहां पर किसे मिल रह है, C से मिल रहा है, और ये जो है, 2 आपका किसे मिल रहा है, D से मिल रहा है, और B7 जो है, आपका मिल रहा है, B से, B option से, और B1 जो है, आपका मिल रहा है, थाइमीन, A option से, तो option हम चेक कर लेते हैं, C, D, B, A, यहां पर जो है option दिया है numerical values में यानि हमको यह है आपका left side और यह है right side तो right side से इन्होंने ABCD लिखा है यहां पर A यह लिखा है B B C D इस तरह से मिलाया है और इन्होंने numerical value से मिलाया 1,2,3,4 को तो हम इस side से मिला कर देखते हैं क्योंकि option के हिसाब से ही हम को अपना question सही करना है तो चलिए देख लेते हैं तो यहां पर हमने यहां पर A किस से मिलाया है लास्ट में 4 से मिलाया है पूर से मिलाया है और हमारा बी ऑप्शन हमने किसे मिलाया है यहां पर थ्री दिया arkie से मिलाया ओर को कुबला में जो हैं आपका कुबलामिन ही बोलते हैं तो यह जो है आपका इसकी कमी से वैसे नीमिय होता है जान लिगें वीट्वल से आपने वन से मिलाया है निया सीन आपका बी तरी जो था किसे मिलाया है आपने टू से लाया है तो इस अगर इधर से पूछता हो से कि राइट हैंड साइट से पूसिस आप से option के according आप सही मैं इस दा following करेंगे चलिए अगला question देख लेते हैं 32 number questions इसमें भी देखिए option को एक बार देख लेते हैं देखिए उसी तरह से numerical value दिया है हमको ध्यान रखना है यह है इसका left hand side यह है इसका right hand side से हम मिलाकर option को चेक करेंगे क्योंकि इधर से ABCD देखिए इधर लिखा है और उसका 1234 option में दिया है यह इसको इससे मिलाएंगे तो चलिए देख लेते हैं lower body strength के लिए हम पहले देखिए lower body strength किस से चेक की जाती है तो आपको क्या क्या पता है मैंने बताया था lower body strength या explosive strength के लिए आपको यह बात पता है lower body strength यहां से ठीक है यह आपका option हो गया यानि option number 4 आपका हो गया क्योंकि A जो है 4 से मिल रहा है ठीक है अब देखिए यह क्या है आपको पता है वेल सेंड डिलन ने एक test develop किया था जिसे sit and reach test बोलते हैं यह ट्रंक लेवल के flexibility यानि lower body flexibility के लिए इस्तेमाल होता है तो B को हम मिलाते हैं यहां से यानि one से मिलाते हैं और इसके बाद यह जो push-ups हो रहा है यह upper body strength या endurance भी कई पर लिखा रहता है तो देख लेते हैं अभी हमारे पास क्या option है upper body strength यानि यह जो है से मिल गया इसको बोलते हैं सी किसे मिल रहा है थार्ड से मिल रहा है अब देखिए यहां से abdominal strength अब एक ही बचा हुआ है आपको पता तो चल रहा है लेकिन देखे यह है आपका abdominal अच्छा मैं arrow को इधर्ज लगाता हूं कि मैं D से 2 को मिला रहा हूं इससे किसी को confusion नहीं होगा option में देखने पर है डी से मैंने 2 को मिलाया है abdominal strength क्याती है जो पेट वाला हिस्सा होता इसी को abdomen बोलते हैं और जो आप देखते हैं न एप्स बनाने के लिए किया जाता है वही abdominal strength develop करने के लिए crunches या setups किये जाते हैं तो किसे abdominal strength मिल रहा है आपका 2 से तो देखिए option 4 1 3 2 4 1 3 2 देखिए अच्छा एक बार ध्यान दीजेगा अगर हम उस तरह से नहीं मिलाते तो हमको option ही right आपको नहीं मिलता कि देखिए जिस तरह से option दिया हुआ है इसमें अगर हम हम इसको मिलाते हैं one जो है बी से यानि टू से देखिए पहले बें टू कहीं दिया नहीं है इसलिए मैंने option के according इसको चेंड किया left hand side and right hand side है न तो इसलिए हमारा option सही हो गया 4132 यहां पर answer होगा ठीक है चलिए अगला question देख लेते हूं यह भी match the following है तो इसमें भी option को हम देख लेते हैं यह भी उसी left hand and right hand side से मिलाना पड़ेगा यानि left hand side इधर है यह right hand side है तो right hand side को हमको left से मिलाना है यानि ABCD को जो है 1234 से मिलाना है तो arrow हम इधर से खीचेंगे और इतरी से numbering करेंगे तो देखे होर्स राइडिंग दिया हुआ है अहल आसन दिया है और गरुन आसन दिया हुआ है और कुछ ठीक करने के लिए होर्स राइडिंग या साइक्लिंग कर सकते हैं तो यहां 11 से मिल गया अब देखिए अगला क्या है यह आपका जो है अभी उपर हमने देखा भी था यह लॉडोसीज को ठीक करने के लिए क्या करते हैं तो यह अंदर की ओर जाएगा दो आपका यह भी मिल गया थ्री से अगर देखते हैं तिरकोणा शंट क करतेے हैं जब स्पाइं जो हैं लेफ्ट एर राइप साइट किसी साइच बढ बेंड हो जाए WHY ँसास करते हैं जिसे यह बोले यह आपका मिल रहा है इससे गरुनासन से चीक है तो डी आपका किसे मिल रहा है टू से डी वाला जो है आपका टू से मिल रहा है तो आपको option कैसे देखना देखिए राइट साइट से लेट साइट की ओर देखना है यानी 1342 यानी C option आपका राइट हो जाएगा अब इसमें कन्फ्यूज नहीं होना है आपको क्योंकि arrow लगाकर भी बता दिया है अब किस तरफ से भी आता है आप उसको कर सकते हैं मेन आपको concept समझ के रखना है ठीक है तो 1342 इस यह आपका fundamental moments है उनके बारे में पूछा गया है तो इसमें option देख लेते हैं इसको भी right hand side से आपको मिलाना होगा left hand side को यह आपका right hand side हो गया और यह आपका left hand side हो गया मैंने लिख दिया अब आपको इस side से आपको धर की side को मिलाना है चलिए देखते हैं क्या होता है मैंने की point बताया था decreasing the angle between two bone तो कहां पर joints में माल लीजे तो या तो अगर नी हो या आपका elbow है यहां जब angle क्या हो रहा है decrease हो रहा है इस जगह देखिए close हो रहा है यह जो है arrow इधर दिया हुआ है यानि कर्ल किया जा रहा है तो इसलिए flexion कहा हो जाएगा चौथे वाले में हो जाएगा फोर्ट वाले में तो पहले एक फोर हो गया और flexion का opposite क्या होता extension जब angle बढ़ रहा है यानि increasing the angle तब उसे extension बोलते हैं तो यह आपका C जो है आपका किसे मिल गया इससे मिल गया 3 से अब्दक्शन मैंने बता दी आपको add वाला चीज मतलब towards midline इसका key point है towards midline और midline क्या होती है स्पाइन होती है तो यह अगर आपकी spine है बीच में center में towards आ रहा है यह दोनों हाथ आपस में close आ रहे हैं attention position की तरफ यह adduction हो जाएगा कई बार पूशता है कि आप PT drills कर रहे हैं तो PT exercise कैसे करते हैं आटेंशन से आप हाथों को उपर clap कर रहे हैं तो कौन सा आपको last है पता चल गया होगा फिर यह बीड लाइन से अवे जा रहा है बाहर की और जा रहा है यह distance बढ़ रहा है, तो जब midline से distance बढ़ जाता है, अवे जाता है, तो उसे बोलते हैं abduction, तो इसका answer हो जाएगा d का, यह one है, pictures थोड़ा सा उपर नीचे हो रखी है, यह देखिए one है, और यह two है यहाँ पर, यहाँ two से मिल रहा है यह, है न, तो option देख लेते हैं, four, one, three, two four, one, three, two, यानि option number four जो है इसका right answer हो जाएगा, 35 question देखते हैं, which statement is not true about protein, protein के बारे में कौन सा statement सही नहीं है, तो protein form a new tissue आपको पता है, protein body building type food होता है, और यह नए tissues और cells को generate करता है, और repair भी करता है, तो यह इसका बिलकुल सही है, यह तो है, लेकिन यहाँ में not खुजना है protein regulate the balance of water and acid, बिलकुल सही बात है, balance करता है, protein help in production of hormones, यह इसका option नहीं होगा, ठीक है, protein make antibodies बनाता है, यह बनाता है, यह भी बात सही, यहाँ पर यह तीनों बाते सही है, लेकिन हमको क्या खुजना है, यहाँ पर not खुजना है, कौन सी बात सही नहीं है, तो यह तीनों चारों अगला question, how many rounds will be played if number of teams are 29 in knockout tournament, तो 29 आपकी team दी हुई है, उसमें आपको number of rounds निकालना है, किस तरह से निकालते हैं, आप एक बड़ formula याद कर लीजी, formula इसका कुछ नहीं होता है, बस यह आपको देखना होता है, बाई आप जैसे निकालते हैं, 2 की हमें ऐसी power लेनी होती है, next power of 2, minus number of team निकालते हैं, तो उसी तरीके से इसको भी करते हैं, तो आपको सीधा-सीधा जब भी number of round पूछे, तो आपको क्या करना है, 2 की power के रूप में आपको लिख देना है, 2 into 2, into 2, into 2, तो देखें कितना हुआ, 2 value, 2, 4, 8, and 16, अभी 16 से ज़्यादा है, 29 है न, तो अभी और एक बार और 2 लिखना पड़ेगा, तो यहां पर हो गया, 2, 4, 8, 16, और 32, 32 हो गया, यानि इसको हम 2 to the power 5 भी लिख सकते हैं, तो जो power की value होती है, 2 पर, उसी को number of round निकालने के लिए, यानि 2 to the power 5 आया, तो यहां पर answer आपका 5 हो जाएगा, अगर यही बोले कि 29 teams है और number आपको by निकालना है, तो कितनी by हो जाएगी, तो आपको फिर क्या होगा, पावर ना लेकर आपको उसकी value लेना है, 32 minus 29, by निकालने के लिए, अगर आपको by निकालने के लिए बोले, अगर बदल जाए, तब की बात कर रहा हूँ, तो 32 minus 29 आप अगर करते हैं, तो आपका आजाएगा, हो जाएगा आपका 3, 3 by आपकी हो जाएगा, तो by की case में तो यह answer होगा, क्योंकि next power of 2 minus number of team करते हैं, यानि 29 team है, तो next power हो जाएगा, उसका 2 to the power 5, और उसका value होगा 32, तो 32 minus 29 is equal to 3, 3 by होगा, और number of round कुछे, तो वही जो हमने निकालने के लिए जो power के रूप में इसको लिख दे हैं, तो power जो होता है, वही होता है number of round, इसको आप video lesson से देखके भी मेरे अच्छे से समाझ सकते हैं, खुशन number 37 देखते हैं, identify the odd one, इसमें से odd क्या है, तो पहला picture देखे, यह है रिकली एंजान, senior citizen test का test item, back scratch test, यानि इसमें जो है, flexibility ना पा जाता है, शोल्डर की, तो यह test है, back scratch test, senior citizen का, यह भी जो है, strength देखी जाती है, senior citizen test में, biceps का उल कराया जाता है, और यह जो है, flexibility देखी जाती है, leg की, sitting, उसमें, आपके senior citizen test में, और Harvard step up test है यह, जिसमें cardiovascular fitness, use, को measure करने के लिए इसे समाल किया जाता है, मिस्टर लूसेन बुरुखा ने इस test को डवलब किया था, Harvard step test, तो यह तीनों test item तो एक ही test के हैं, बस यह जो Harvard step test अलग है, तो इसमें से कौन सा odd है, यह आप देख लीजिए, चार number Friends, अगला segment है assertion और reason, यह बहुत important part है, और यह नया concept है, इसे किस तरीके से आसानी से solve किया जाता है, किस तरह से assertion region को ठीक तरीके से solve करने का आसान तरीका मैं आपको बताऊंगा, लेकिन यह वीडियो क्योंकि बहुत लंबी हो रही है, तो अभी हम इस वीडियो को end यहीं पर करते हैं, और assertion और reason के लिए मैं part 2 वीडियो बना दूंगा, तो उसे भी आप ज़रूर देख ले कि आप उसे अपने whatsapp या कहीं mail पर रख सकते हैं, जब भी जरूरत हो, उसे sequence wise बने वीडियो को लगा कर term 1 के हिसाब से आपको मैं description में दे दे रहा हूं, उसे आप जरूर देख ले, तो चलिए यहाँ पर मैं end करता हूं, और आपको all the best for examination, thank you, जै हिन, जै भारत.